दादी नानी द्वारा बताए गए किचन के टिप्स और ट्रिक्स। सबसे पहले हरे मटर को निकालकर प्लास्टिक की थैली में रख देने से मटर ताज़े बने रहते हैं। नेक्स्ट है, दूध को उबालते समय यदि फटने की संभावना हो तो थोड़ा बेकिंग पाउडर डाल दे, इससे दूध फटेगा नहीं। नेक्स्ट है, आलू और प्याज को एक साथ ना रखें, ऐसा करने से आलू जल्दी खराब हो जाएंगे। नेक्स्ट है, करेलों की कड़वाहट निकालने के लिए छीलकर नमक लगाकर रख देने से करेलों की कड़वाहट निकल जाएगी। नेक्स्ट है, पूरी या पकोड़े बनाते समय गरम तेल में चुटकी भर नमक डाल दे, इससे ये कम तेल सोखेगा। नेक्स्ट है, अगर आपको दूध से ज़्यादा मलाई चाहिए तो दूध को हमेशा धीमी आंच में उबालें। नेक्स्ट है, जले बर्तन साफ करने के लिए उसमें प्याज काटकर पानी में उबालने से बर्तन बिल्कुल चमकने लगेंगे। नेक्स्ट है, खाना बनाने के बाद खाली चूल्हे पर तवा ना रखें। गैस बंद करने के बाद तवा कभी भी उसके ऊपर ना छोड़ें। नेक्स्ट है, सुबह जब भी पहली बार तवे को गैस पर रखें उस पर नमक डाल दे। गर्म तवे पर नमक डालने से वास्तु दोष दूर होता है। नमक सादा होना चाहिए, इसमें मिर्ची या हल्दी नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है, अगर चावल में एक्स्ट्रा पानी हो गया है तो ब्रेड का चूरा डालने से चावल का पानी बहुत ही आसानी से कम किया जा सकता है। नेक्स्ट है, ज़्यादा पक गए टमाटर को अगर नमक मिले हुए ठंडे पानी में डुबोकर एक घंटे के लिए छोड़ दे तो ये दोबारा कड़े हो जाते हैं। नेक्स्ट है, चाकू पर यदि जंग लग जाए तो चाकू को प्याज में झोंक कर रखें, पंद्रह बीस मिनट बाद निकाल कर धोएं, चाकू साफ हो जाएंगे। नेक्स्ट है, अंडे उबालते समय पानी में एक चम्मच सफ़ेद सिरका मिला दे, इससे जल्दी टूटेगी नहीं। नेक्स्ट है, लहसुन की कलियों को थोड़ी देर के लिए गर्म पानी में डाल दे। थोड़ी देर के बाद जब आप लहसुन छीलेंगे तो ये आसानी से छिल जाएंगे। नेक्स्ट है, करी पत्ता और धनिया की पत्तियों को ताज़ा रखने के लिए उन्हें पतले कपड़े में लपेटकर फ्रिज में रखें। नेक्स्ट है, पीपल पीतल या तांबे की वस्तुओं को चमकाने के लिए इमली का उपयोग करें। नेक्स्ट है, घर में पनीर बनाने के लिए अगर दूध में नींबू और दही डालेंगे तो पनीर एकदम सॉफ्ट और अधिक मात्रा में बनेगा। नेक्स्ट है, यदि दूध में खटास आने लगे तो लगे और फटने का डर हो तो उसमें एक चम्मच पानी में आधा चम्मच खाने का सोडा मिलाकर डाल दे, दूध फटने से बच जाएगा। नेक्स्ट है, भटूरे के आटे में जल्दी खमीर उठाने के लिए ब्रेड के दो तीन स्लाइस चूरा करके मिलाएं। नेक्स्ट है, किशमिश और खजूर जैसी चिपचिपे चीज़ को पीसना हो तो इसमें नींबू का रस डाल दे, डालकर पीसे, इसे ये चिपचिपे नहीं होते। इस तरह से कुछ दादी और नानी द्वारा बताई गई टिप्स एंड ट्रिक्स है। धन्यवाद।